टेन मिनट रिवीजन सीरीज जैव विविधता एवं संरक्षण चैप्टर थर्टीन। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के, वन टू वन कन्वर्सेशन करते हैं। तो सबसे पहला पॉइंट इसमें से जो इम्पोर्टेंट है वो है जैव विविधता शब्द सामाजिक वैज्ञानिक एडवर्ड विल्सन ने दिया था। जो इम्पोर्टेंट बहुत ही ज़्यादा पॉइंट है उसको मैंने ग्रीन से और जो कम इंपॉर्टेंट है उसको येलो से हाईलाइटेड किया और जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे मैं उसको बताता जाऊँगा one to one. So second आपके इंपॉर्टेंट पॉइंट आ जाता है इसमें हिमालय की विभिन्न श्रेणियों में उगने वाला औषधि पादप राउल्फिया वोमेटेरिया सर्पगंधा जिसे हम कहते हैं। सो उसकी जो आनुवंशिक विविधता है वो आपको पता है वो रेस्पिरिन की उत्पादकता करता है और उसकी आनुवंशिक विविधता अधिक पाई जाती है। और इंडिया में पचास हजार से अधिक धान की भिन्न भिन्न प्रजातियां जातियां पाई जाती हैं और एक हजार से अधिक आम की जातियां पाई जाती है। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और आ, बात करूँ ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं, बढ़ते हैं आगे। ये ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। जो भारत के रेगिस्तान है, वर्षावन है, गरान, मैग्रो, सो उसमें की स्वादल की पारितंत्र विविधता है वो स्कैंडिनेवियन देश नॉर्वे से अधिक है। और अब आता है आपका फाइव स्टार एग्जाम में सीधा पूछे जाने वाला क्वेश्चन, ये नीट में पूछा गया है। सो आपके इस एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट। आई यू सी एन की full form International Union for Conservation of Nature and Natural Resources, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको रट लीजिए। 2004 के अनुसार जब तक दर्शाई गई जंतुओं की डेढ़ मिलियन से कुछ अधिक है। और एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट जो कि एग्जाम में डायरेक्ट पूछा गया है, आपके एनसीईआरटी से नीट में भी पूछा गया है, सो इस बार आपके पूछने की बहुत ही ज़्यादा संभावना वो है रॉबर्ट मे ए के अनुसार वैश्विक जाति विविधता आपके सेवन मिलियन है, सत्तर lakh. So next important point पर चलते हैं। इस चैप्टर में से नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट आपका देखने को मिल जाता है ये वाला डायग्राम। इसमें से मैं आपको क्या दर्शाया गया है, सत्तर प्रतिशत से अधिक आपकी जो जंतु हैं वो पाए जाते हैं। और अकशेरुकियों में सबसे ज़्यादा कीट पाए जाते हैं, कशेरुकियों में सबसे ज़्यादा मत्स्य पाए जाते हैं, मछलियाँ पाई जाती हैं, और पादपों में कवक और आवृतबीजी पादप पाए जाते हैं। सो नेक्स्ट बात करूं, सो भारत का भूमि कितनी है, 2.4 परसेंट ही है। लेकिन बात करूं जाति विविधता की तो भारत में जाति विविधता 8.1 परसेंट है और भारत में पैंतालीस हजार पादप जातियां पाई जाती। रॉबर्ट में अगेन आया है, रॉबर्ट में कि वैश्विक आकलन को स्वीकार करें ना तो 22 प्रतिशत जातियों की ही अभी तक खोज हो पाई है, बाकी अभी तक खोज होनी है। सो ये तो कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं, लेकिन ये बात इंपॉर्टेंट है कि जाति विविधता 8.1 परसेंट है इंडिया में टोटल पूरे विश्व के जातीय विविधता की बात करें तो।
बाकी बात करूँ आपके इसमें से तो इसमें से आपको कुछ ज़्यादा इम्पोर्टेंट पॉइंट है नहीं। नेक्स्ट आपके एक और इम्पोर्टेंट पॉइंट की ओर लेकर चलता हूँ। आपके एक वैज्ञानिक थे जर्मनी के महान प्रकृतिविद व भूगोल शास्त्री अलेक्जेंडर हम्बोल्ट। इन्होंने क्या बताया था, दक्षिण अमेरिका के जंगलों के गहन अन्वेषण के समय दर्शाया कि कुछ सीमा तक किसी क्षेत्र की जातीय समृद्धि अन्वेषण क्षेत्र की सीमा बढ़ाने के साथ बढ़ती है। तो इन्होंने बताया कि किसी क्षेत्र की जातीय समृद्धि अन्वेषण की सीमा को, अन्वेषण क्षेत्र की सीमा बढ़ाने के साथ बढ़ती है। तो इन्होंने एक ग्राफ भी दिया था, ग्राफ आप लोग स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। आपको एग्जाम में ग्राफ दिया हुआ आ सकता है और आपको ऐसे भी पूछ सकता है, जो कि एनसीईआरटी आपके नीट में भी डायरेक्टली पूछा गया है। एस का मान क्या है, बहुत ही इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है ये, आपको ग्राफ देकर ऐसे पूछ सकता है। एस यहाँ पर क्या है, तो एस आपको जातीय समृद्धि लिख कर आना है, ऑप्शन सेलेक्ट करना है, एस क्षेत्र है, जेड रेखीय ढाल है, आपका जो सम्मिश्रण गुणांक रिग्रेशन कांस्टेंट है। नेक्स्ट आपके जो इम्पोर्टेंट पॉइंट आ जाता है वो है डेविड टिलमैन। ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो है नहीं, लेकिन एक बार हम लोग रिमाइंड कर लेते हैं। विविधता में वृद्धि से उत्पादकता बढ़ती, जैसे जैसे ज़्यादा विविधता होगी तो उत्पादकता की भी वृद्धि होगी। और एक बार ये पॉइंट मैं आपको वापस रिवीजन करवा दूंगा ताकि आपके दिमाग में एकदम से फिट हो जाए। नेक्स्ट अब लोग हम लोग बात करते हैं आपके स्टैनफोर्ड वैज्ञानिक जो थे, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। एक बार फिर से स्टार लगाया मैंने, एक तो आईयूसीएन पर स्टार लगाया था, इस पर भी स्टार लगा रहा हूँ। सो इन्होंने क्या बोला था, आ, पॉल एहरली, इन्होंने क्या बोला था, रिवेट पॉपर परिकल्पना दी थी, जो इन्होंने हवाई जहाज से जातियों की और विलुप्त जातियों की उसके तुलना की थी, कैसे प्रकार से जातियों का महत्व होता है उसको समझाने का प्रयास किया था रिवेट पॉपर परिकल्पना के आधार पर। और फिर बात करूं आईयूसीएन की बात करें, सो आईयूसीएन रेड डाटा पुस्तक में विलुप्त जातियों को संग्रहित करता है। उन्होंने क्या बताया, 500 वर्षों में सात सौ चौरासी जातियां विलुप्त हो चुकी है। 500 वर्षों में सात सौ चौरासी जातियां विलुप्त हो चुकी हैं, जिसमें से तीन सौ अड़तीस कशेरुकी हैं और तीन सौ उनसठ आपके अकशेरुकी हैं और सत्तासी आपके उसमें से प्लांट है, पादप हैं, और वो जो कि विलुप्त हो चुके हैं। और नई विलुप्त जातियों की बात करूं, ये आपके डायरेक्ट एमसीक्यू पूछा जा सकता है। मॉरिशस की डोडो, अफ्रीका की क्वेगा, ऑस्ट्रेलिया की थाइलेसिन और रूस की स्टेलर समुद्री गाय, बाली, जावा तथा कैस्पियंस के बाघ की तीन उपजातियां भी शामिल है जो कि विलुप्त हो चुकी हैं हाल ही के वर्षों में। और पिछले 20 वर्षों में 27 जातियां विलुप्त हो चुकी हैं। एक बार मैं फिर बता दूं, इसको एक बार और रिवीजन करेंगे, आपको पूरा दिमाग में सेट करके ही छोड़ेंगे। सो नेक्स्ट एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट जो कि डायरेक्टली पूछा जा सकता है, जो सबसे ज्यादा संवेदनशील जातियां हैं विलुप्त होने के कगार पर, वो आपके उभयचर है, एम्फीबियंस। नेक्स्ट आपके जो इंपॉर्टेंट पॉइंट आ जाता है, अमेजन को आपके धरती का फेफड़ा कही कहा ही जाता है क्योंकि वो बीस परसेंट से ज़्यादा आपकी ऑक्सीजन का प्रोडक्शन करता है। और बात करूं अतिदोहन ओवर एक्सप्लोइटेशन से आपके 500 वर्षों में कौन कौन सी जाति स्टीलर समुद्री गाय और पैसेंजर कबूतर विलुप्त हुए हैं। विदेशी जातियों के आक्रमण से यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, लेकिन फाइव स्टार नहीं एक स्टार देना चाहूँगा। इसमें से है नील नदी की मछली नाइल पार्च को जब पूर्वी अफ्रीका की विक्टोरिया झील में डाला गया ना, तो उसमें से पारिस्थितिक रूप से छिंछल रीढ़ मछलियों की 200 से अधिक जातियां विलुप्त होगी। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको दिमाग में फिट कर लीजिएगा। सो नाइल पर्च आपको दिमाग में याद रखना है। नेक्स्ट बात करूं मत्स्य पालन के कारण अफ्रीकन कैटफिश क्लेरियस गेरीपाइंस मछली को लाया गया था और अफ्रीकन कैटफिश को, सो उससे भी बहुत ज़्यादा हानि हुई थी और प्रजातियां विलुप्त हुई थी। बात करूं सह विलुप्तता के तो इसमें से बहुत ही कुछ इम्पोर्टेंट पॉइंट है नहीं। नेक्स्ट बात करते हैं अमेजन आपके 20 परसेंट से ज़्यादा ऑक्सीजन प्रोडक्शन करता है। एक और पॉइंट आने वाला इस चैप्टर का बहुत ही मेन पॉइंट, जो जिसके लिए तो ये पूरा वीडियो बना हुआ है, बस यहाँ से ही क्वेश्चन आता है, बाकी तो बस ऐसे ही मौज मस्ती कर रहे हैं। यहाँ से क्वेश्चन आता है सब स्थाने और बही स्थाने। सब स्थाने क्या होता है? एक बाग को सुरक्षित करने के लिए आपको सारे जंगल को सुरक्षित रखना पड़ता है, लेकिन अब अगर कोई संकट मोचन जाती है तो उसको सुरक्षित करने के लिए आपको उसके एनवायरनमेंट से अलग करके उसको सेवा देनी पड़ेगी, उसको संरक्षित रखना पड़ेगा। सो आपको समझ में आ गया होगा। एक तो मैं हूँ, मेरे एनवायरनमेंट में रह रहा हूँ और मेरे को किसी अस्पताल में भर्ती करके रखा जाए मेरे को संरक्षित देने के लिए, सो वो तो हो जाएगा एक्स सीटू, और मैं अभी मेरे एनवायरनमेंट में हूँ वो इन सिटू हो जाएगा। और बाद को यदि उसके एनवायरनमेंट झाड़ पादपों में रखा जाए, उसके अपने एनवायरनमेंट रखा जाए तो वो इन सिटू, और उसको किसी सेपरेट स्थान पर रखा जाए तो वो हो जाएगा एक्स सीटू। नेक्स्ट इसके एग्जाम्पल आपको डायरेक्टली एग्जाम पूछे जाता है। उससे पहले आपको एक और इम्पोर्टेंट पॉइंट है, संसार में 34 जैव विविधता हॉटस्पॉट पाए जाते हैं। नेक्स्ट आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इससे ही रिलेटेड है, वो है इसके एग्जाम्पल। सो इसके एग्जाम्पल हैं राष्ट्रीय उद्यान आपके इंस्टीट्यूट, वन्य जीव अभ्यारण्य इंस्टीट्यूट, जीवमंडल आरक्षित बायोस्फीयर रिजर्व आपके इंस्टीट्यूट होते हैं। और इंडिया में चौदह जैवमंडल संरक्षित क्षेत्र हैं, नब्बे राष्ट्रीय उद्यान है और चार सौ अड़तालीस वन्य जीव अभ्यारण्य। बात करूं मैं एक्स सी टू की, सो एक्स सी टू आपके क्या क्या होते हैं? जंतु उद्यान है, वनस्पति उद्यान है, जीव सफारी पार्क है। जंतु उद्यान, वनस्पति उद्यान, जीव सफारी पार्क और गैमेट आपके क्रायो प्रिजर्वेशन, ये आपके टेक्निक है। इसमें भी आपको एग्जांपल दिया हुआ आ सकता है एमसीक्यू में, तो ये इसको भी एक्स टू करके आना। एक बहुत ही चकराने वाला एमसीक्यू से आपको विकल्प देखने को मिल सकता है, अंडे के पात्र इन विट्रो। सो आप इसको एक्स सी टू लिख के आना है, न कि इन सीटू लिख के आना है। तो ये एक इम्पोर्टेंट पॉइंट था। बाकी ये आपका चैप्टर खत्म हो चुका है। एक बार से आप बोलो तो थोड़ा सा रिवीजन कर लें, एक बार से देख लेते हैं। सो सबसे पहले बाह्य स्थान और सब स्थान, इसमें से आपको एग्जाम्पल देखने को मिलते हैं। राष्ट्रीय उद्यान आपके किसका एग्जाम्पल है? इंसिटू का, वन्यजीव अभ्यारण्य इंसिटू का, जीवमंडल आरक्षित इंसिटू का। और बात करूं बाह्य स्थान का, तो बाह्य स्थान में आपको जंतु उद्यान है, वनस्पति उद्यान है, जीव सफारी पार्क है, वो बाह्य स्थान है आपको एग्जाम्पल है इसकी। इन विट्रो इसका भी एग्जाम्पल है। नेक्स्ट आपको जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं तो वो हैं आपके, हाँ ये ये वाला आपके महान भूगोल शास्त्री थे अलेक्जेंडर वॉन अल्बर्ट। इन्होंने क्या बोला था? इन्होंने एक ग्राफ दिया था और जाति समूह को बताया था कि किस प्रकार से जाति और का संबंध है। सो उसमें आपको एस का क्या मान था? जातीय समृद्धि। एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चंस पूछा गया, सो इसके लिए मैंने आपको वापस रिवीजन करवाए हैं। सो ये एक बार आप ग्राफ देख लीजिए, स्क्रीनशॉट लीजिए, आप वापस परीक्षा में याद कर पाए, उसको रिमाइंड कर पाए। नेक्स्ट जो मैं बताने वाला था पॉइंट वो क्या है, रोबोट में ने क्या बताया था? सेवन मिलियन से अधिक स्पीसीज आपकी पाई जाती। बाकी जीव विज्ञान आपके जैव विविधता शब्द किसने दिया था? एडवर्ड विल्सन ने। सो आपका चैप्टर खत्म हो चुका है। So guys thanks for watching, please do the subscribe button, press the bell icon for the notification. Thank you.